हेलो इसुडेंट मेरा नाम है अमित और स्वागत है आपका हमारे चैनल कॉटले कॉमर्स में आईए आज जनरल इंट्री में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों को काफी कन्फ्यूजन है खास करके 11 के बच्चों को जो नए नए आए है टॉपिक का नमेस आप द बड़ा कन्फ्यूज कर दिया है चेक हम लोग को कभी बोलता है चेक बैंक होगा कभी बोलता है चेक चेक इन हैंड होगा समझ नहीं आ रहा है क्या चल रहा है हम बोले आओ आज हम लोग चेक का जमेला ही खतम कर लें और देखें कि चेक में क्या है सुनिएगा बात चेक दो तरह का है एक जब आपको मिलता है चेक रिसीवड दूसरा चेक जब आप देते हैं आप देते हैं मतलब बिजनस बेटे बिजनस को या तो चेक मिलता है या वो चेक देता है जब हम लोग बिजनस चेक से पेमिंट करता है तो चेक का नाम bank होता है बास समझ रहे हैं आप मेरा हम बोले हैं sir चेक का दो कहानी है एक या तो हम चेक ले रहे हैं या फिर हम चेक से payment कर रहे हैं अगर हम चेक से payment कर रहे हैं तो चेक का नाम क्या? bank लेकिन अगर चेक ले रहे हैं कहानी बस इसी में payment करने के समय check में कोई दिक्कत नहीं है वो bank है लेकिन लेने के समय कहानी सुरू हो जाता है check के साथ और ये कहानी सुर्फ 11 के लिए है बाबू आगे चलके check हमेशा ही bank होता है चाहे ले रहे हैं चाहे दे रहे हैं लेकिन 11 में check देने के समय तो bank है मतलब हम बोले सर हम salary अगर check से दे रहे हैं तो entry क्या होगा हम बोले बेटे salary expense है expense debit होता है salary account debit two हम बोले सर पैसा गया कहां से गया bank तो two bank चुछ चेक से payment कर रहे हैं लेकिन अगर check हमको मिल रहा है तब आपको वो कहानी समझना है मेरे साथ साथ चलिएगा check मिला और question अगर बोलता है कि check हमको मिला और हम उसी दिन जमा कर दिये तो check का नाम क्या है बाबू bank हम क्या बोल रहे है बेटे फिर सुनिए हम बोल रहे है sir check से जब payment करते है check का नाम हमेशा क्या होता है bank लेकिन check जब मिलता है तो हम बोले बाबू सुनो पहला बात question क्या बोल सकता है question लिखेगा कि check मिला और उसी दिन हम check को जमा कर दिये bank में same day में तो हम बोले है sir check का नाम क्या रहेगा bank जैसे मोहन से check मिला और हम bank में उसी दिन जमा कर दिये तो हम बोले sir क्या आया हम बोले check और क्योंकि हम उस दिन जमा कर दिये हैं, तो चेक का नाम क्या रख देंगे हम? बैंक की सर बैंक को दे चुके हैं, तो बैंक एकाउंट डेबिट, आप बात समझ रहे हैं मेरा? दूसरा चेक हमको मिला और कोश्चन बोला हम उस दिन जमा नहीं कियें किसी और दिन जमा कियें सुनिए फिर सेकेंड हम क्या बोलने है बेटे चेक मिला और कोश्चन खुदी बोल रहा है कि आज जमा नहीं कियें सेम डी जमा नहीं कियें सी और दिन जमा किये चेक का नाम चेक इन हैंड चेक का नाम क्या रहेगा बेटे चेक का नाम चेक ही रहेगा जिस दिन आपको चेक मिला और अगर आप बैंक में जमा नहीं किये कोश्चन यह बात बोल दिया है तो चेक का चेक का नाम क्या रखेंगे चेक, दो बात पड़ चुके हैं, क्या क्या, चेक रिसीव पे चक्कर है सर, चेक से पेमिन्ट करने में कोई चक्कर नहीं है, चेक से पेमिन्ट करते हैं, चेक का नाम बैंक, एकदम यही याद कर लेंगे मों सारा बात, चेक रिसीव हुआ, चेक मि और question बोला same day bank में जमा कर दिये चेक का नाम बोलो बिटे क्या bank चेक मिला और question बोल रहा है कि चेक को उस दिन जमा नहीं किये bank में मतलब किसी और दिन किये होंगे तो हम बोलें sir चेक का नाम फिर चेक बाट ठीक case number check receive चल रहा है दो कहानी पड़े तीसरा कहानी तीसरा ही कहानी है जो सबसे आदिक्कत देता है सुनिएगा चेक मिला question में लिखा है कि आप चेक receive किये फिर question नहीं बताया जमा हुआ कि नहीं हुआ बस यहीं से जमेला शूरू है चेक का बाकी कभी जमेला नहीं था चेक का हाँ sir बाकी दोनों को जमेला था ही नहीं अगर question बता दिया same day जमा किये तो चेक का नाम bank और अगर same day जमा नहीं किये है तो चेक का नाम चेक लेकिन question नहीं बताया जमा किये की नहीं जमा किये वो बोला बस चेक मिला हम बोले बेटे अब जहमिला शुरू हो गया तो क्या कीजिएगा हम बोले बेटे चार सिचुएशन हो सकता है चेक अगर मिलता है और कोश्चन कुछ नहीं बताता है तो चार सिचुएशन है सुनिएगा सबसे पहले जिस देट में आपको चेक मिला उसके बारे में question कुछ नहीं बताया की चेक कब जमा किए कि नहीं किए तो क्या करना होगा पहला काम किजिएगा जिस डेट में चेक मिला है उसके बाद का सारा transaction पढ़ना पड़ेगा उसके उपर का नहीं पूरा question पढ़ गए उसके बाद हम और उस check के बारे में कोई भी information मिला ही नहीं उसके बाद मतलब check माल लीजी हमको मिला 4 तारीक को 4 March को हमको check मिला ठीक बिटे 4 March को वो check मिला हम बोले सर्थ उसके बाद 10-12 transaction और है हम सभी transition पढ़ गए लेकिन उस 4 March को जो check मिला था check received and no information in the question check मिला और को information नहीं है question में whether check is deposited in bank or not आपको नहीं पता है जमा है की नहीं तो क्या करना पढ़ेगा मुले पहला first read all the transaction after check is received 4 March को हमको check मिला था 4 March के बाद जितना भी transaction दिया हुआ है उन सब को पढ़िए after reading all the transaction जब आप सारा transaction पढ़ ले if you don't find any information regarding the check you received अगर आपको 4 March को जो check मिला था उसके बारे में कोई भी information नहीं मिल रहा है then the check you received is bank तब 4 तारीक को जो check मिला था उसका नाम क्या रखा जाएगा bank मतलब bank बोलके entry होगा check बोलके entry नहीं होगा reason हम बोलें sir हमको 4 तारीक को मिला और हम पूरा 30 March तक पढ़ लिए है और कहीं कुछ बताया ही नहीं है question में तो हम बोलेंगे sir इतना दिन तक check अपने पास थोड़ी रखा हुआ होगा हमको जिस दिन मिला होगा हम उसी दिन जमा कर दी होगा ये logic है बेटे उसका और कोई logic नहीं है तो हम बोलें sir आप बोल रहे है चेक मिला और question कुछ नहीं बताया तो information पढ़ेंगे आगे का हम बोले हाँ और अगर उस check के बारे में पूरा transaction में कहीं और कुछ बात ही नहीं किया है question तो check का नाम जिस दिन मिला था उस दिन किस नाम से लिख देंगे उसको हम लोग sir bank के नाम से लिख देंगे बात clear हो रहा है मेरा जी sir दूसरा case हम बोले बाबू चेक मिला question कुछ नहीं बताया हम बोले sir सारा transaction को पढ़ देजिए हम बोले ठीक पढ़ देंगे जब आप नीचे बागी transaction पढ़ने लगे तो उस चेक का information जो आपको चार तारीक को मिला है उस चेक का information किसी all date में मिला और वहाँ पे लिखा हुआ है माल लिजे चार तारीक को चेक मिला और फिर question नहीं बताया कि जमा किये की नहीं किये तो हम क्या करेंगे पहले हम पढ़ना शुरू कर देंगे उसके नीचे से सारा transaction पढ़ते पढ़ते दस तारीक को आए तो दस तारीक को लिखा हुआ है कि चार तारीक वाला चेक हम दस तारीक को जमा कर दिये आप बास समझे रहे है information मिल गया उसका और क्या लिखा है वो कि 10 तारीक को जमा किये तो हम बोलना है सर जिस दिन चेक मिला होगा उस दिन चेक चेक ही रह जाएगा क्यूंकि आप तो 10 को बैंक में जमा किये तो जिस दिन मिला है उस दिन जमा किये नहीं आप और जब जमा नहीं किये है तो चेक का नाम क्या है बेटे चेक First, read all the transaction after you receive the check चेक मिलने के बाद आप बाकी सारा transaction पढ़िए If you find that your check is deposited on some other date then the day you receive the check is check क्या मतलब हम बोले बेटे जब आप transaction पढ़िए तो आपको आपका check का information मिल गया और वहाँ लिखा हुआ है कि इस check को हम इस दिन जमा कि चार तारीक को मिला और दस तारीक को हम जमा किये दस तारीक को जब हम पहुंचे लिखा हुआ है check received on 4 March is deposited into bank तो हम बोलने है sir तो फिर चार तारीक को जब check मिला था वह check आपके पास पड़ा हुआ रह गया तो check का नाम क्या check जमा कर देंगे तो bank हम बोले ठीक दो बात clear हो गया हम बोले हाँ पहला बात क्या था मेरे सासत बोलिए बेटी सर पहला बात था check हमको मिला और question कुछ नहीं बताता है तो पहला case सारा transaction पढ़िए अगर पूरा transaction में कहीं भी उस check का बात नहीं मिलता है तो वो check जिस दिन मिला था उसी दिन हम लोग bank के नाम से लिख देंगे दूसरा हम बोले है sir check मिला और question कुछ नहीं बताया आगे तो हम लोग सारा transaction पढ़े अगर उस check का किसी transaction में लिखा मिल गया कि हम उस दिन जमा कर दिये किसी अलग दिन में जमा कर दिये तो जिस दिन check मिला होगा उस दिन check का नाम क्या रहेगा चेक तीसरा चेक मिला चार तारिक को question कुछ नहीं बताया हम आगे पढ़ना चुरू किये उसके बाद किसी date में लिखा हुआ है check degener समझ रहे हैं बाद हम बोलने सर किसी date में लिखा हुआ है कि check degener होगा अप जिस आदमी का check लिए है उसका check bounce कर गया उसका account में पैसा ही नहीं है उसको बोलते हैं टिज़ाणर होगा ठीक बात आप समझ रहे हैं? बाउंस करना, चेक बाउंस करता है कब करेगा? मान लिए आप हमको हजार रूपया का चेक दीएं हम जाके बैंक में दीएं, बैंक वाला बोल रहा है इसका इकोण तो पैसा ही नहीं हजार रूपया on some other day then the day you received the check is bank, बोल रहा है हूं क्या लिखे हैं कि अगर आप पाते हैं कि आपका check degenerate हो गया है, मतलब 4 तारी को check मिला, 12 तारी को लिखा हुआ है कि the bank degenerate the check received on 4th of March तो हम बोल रहा है सर, किसी अलग date में अगर question बोलता है कि आपका check degenerate हो गया है क्योंकि सर, अगर आपका check degenerate हुआ है, तो पक्का बात है कि आप check bank में जमा किये तभी तो bounce किया, घर में बैठे रखे रखे तो check bounce नहीं किया होगा तो 4 तारी को जो check मिला होगा check कहां जमा कर दिये हैं, bank में तो check का नाम क्या, bank, बासों में आ रहा है और एक और situation हम बोल रहे हैं, sir check मिला, question कुछ नहीं बताया तो फिर क्या करना पड़ेगा, sir पहले तो आप बोले हैं, transaction पढ़ो तो हम check मिलने के बाद का सारा transaction पढ़ लिए बीच में कहीं लिखा हुआ मिला उस check के बारे में कि हम अपना check किसी और को indoors कर दी, indoors का मतलब होता है बेटे, आपको जो check मिला था वो आप किसी और को दे दिये उसको बोलते हैं, indoors करना बाद ठीक, तो हम बोल रहे हैं, sir अगर जो check आपको चार तारीक को मिला, आप 15 तारीक को उस check को किसी और आदमी को दे दिये तो चार तारीक को जो चेक मिला था उस चेक का नाम होगा चेक बात समझ में आ रहा है आपको मेरा हम फिर से बोल रहे हैं हम बोल रहे हैं सर इंडोर्स का मतलब होता है आपको जो चेक किसी और आदमी से मिला था वो आप किसी और आदमी को दे दिये तो हम बोल रहे हैं सर चार तारीक को हमको स्याम से एक चेक मिला 10,000 का 15 तारीक को वो चेक हम राम को दे दिए तो हम बोल रहे हैं चार तारीक को जो चेक मिला था वो चेक आफी के पास होगा तभी तो आप राम को दे दिए तो चेक का नाम चार तारीक को चेक रहेगा, बैंक नहीं हो सकता है याद रखिएगा, बैंक तब लिखते हैं, जब बैंक को वो चेक मिलता है, बाट ठीक, चली आईए, आगी बढ़ते हैं बेटे इस पे कुछ कोश्चन है हम तो सॉल्व करेंगे, इतम क्लेर हो जाएगा बाट ये रहा कोश्चन चली, पहला सेलरी पेड बाई चेक, हम लोग क्या सीके सर, चेक से जब कभी जी पेमेंट करेंगे तो चेक का नाम बैंक, हम बोले हाँ, तो पहला सेलरी, सर सेलरी खर्चा होता है, तो डेबिट कीजिए modern rule में भी यही बात है तो क्रेडिट कीजिए, हम बोले हाँ सर, ये कौन सा रूल था, modern rule बिट है expense बढ़ गया, सेलरी दे रहे तो खर्चा हो रहा है, डेबिट और modern rule बोलता है, कि आपका अगर assets decrease होगा, तो credit, हम बोले है सर, बैंक में जो पैसा आप रखे है वो आपका संपत्ती है, assets से तो जब आप बैंक से पैसा निकाल के दे दीजिएगा, तो आपका assets घड जाएगा, हम बोले हाँ, तो क्या लिखे हैं हम two bank, being salary paid और सर, अगर golden rule follow करते तो, debit all expenses and losses, credit what credit credit the giver, जो देगा हम बैंक दिया being salary paid by check हाँ सर, अब तो हम लोग को entry आने लग गया है, दूसरा पढ़िए सर, rent paid by check, किराया दे रहे हैं, क्या किराया भी खर्चा है हम बोले हाँ, expense है, तो सर expense तो debit होगा हम बोले हाँ किस से दिये, सर check से, तो सर पैसा गया, हम बोले हाँ check से दिये से क्या लिखे हैं, bank payment करने के समय, check का नाव हमेशा क्या रहता है, bank, कोई problem नहीं payment करने के समय में हम बोले हाँ being rent paid by check बात समझ में आती हैं, जी सर, आओ बेटा, आगे बढ़ें पहले question पढ़ लो goods purchase and payment made by check, रूपीच 15,000, बोल रहा है समान खरीदे, goods खरीदे कितना का, 15,000 का, और payment कैसे किए, check से, मतलब सर उधारी नहीं चल रहा है, नगत में चल रहा है, हम बोले हाँ तो समान खरीदने का entry क्या होगा, बाबू, बताओ सर, purchase account, debit, समान मेरे लिए आया, goods आयेगा, तो debit हम बोले हाँ, 15,000 payment कैसे किए, सर, check से, तो सर, payment करने के समान, check का नाम क्या, bank तो सर, पैसा गया, credit what goes out, हम बोले हाँ, पैसा जा रहा है, रेकिन bank से, being, goods purchase and paid through bank बास समझ रहे हैं, जी सर, चौथा, आओ चौथा, पढ़े पहले question, क्या है चौथा, sold goods for rupees 12,000, आप इन सभी बातों copy कर रहे होंगे, question, answer, serve, sold goods for rupees 12,000 and receive check, बोल रहा है, 12,000 में goods बेचे और check मिला, check is deposited into the bank same day, लो बेटे, बता दिया जो check आपको मिला, उसी दिन bank में जमा कर दे, हम लोग क्या पढ़े थे, कि sir, check अगर मिलता है, और question बोलता है, उसी दिन जमा कर दे, तो check का नाम क्या, bank, तो हम बोले, sir, पैसा आया, हम बोले, हाँ, check आया, तो check का नाम क्या लिखेंगे, sir, bank, क्यों, क्योंकि उसी दिन जमा किये, ऐसा question बोला है, कितना रुपिया, sir, 12,000, credit क्या होगा, sir, सामान गया, credit what goes out, to sales, being, goods sold, and check received, goods sold, and check receive, पाँचवा नमबर पढ़िये, पाँचवा नमबर, check received from Ram 20,000 and deposited into bank after two days, बोल रहा है, check Ram से मिला, और bank में दो दिन बार जमा किये, तो हम बोले है, sir, जिस दिन मिला है, check उस दिन जमा नहीं हुआ है, तो हम लोग क्या पढ़े थे, कि check अगर मिला, और उस दिन जमा नहीं किये, तो check का नाम क्या रहेगा, check, question बताया है, कि उस दिन जमा नहीं किये, तो entry क्या होगा, sir, check आया, तो check का नाम check, तो check in hand, इसको check in hand लिखते हैं, बाबू की हाँआप में check है, कितने रुपय का, 20,000, credit क्या होगा, credit the giver, देने वाला credit होता है, sir, अब तो हम लोगों को आ गया है, इसा पंड़ना, अब हम लोग गोल्डर रूर हम लोग भी लगा लेते हैं, हम बोले, very good, तो to ram, कौन सरुल follower, debit what comes in, credit the giver, क्योंकि कुछ जा थोड़ी रहा है, being, check received from ram, सर, चेक क्यों लिखे, क्योंकि बेटे, question में क्या लिखा है, दो दिन बाद जमा करेंगे, मतलब, आज जो चेक मिला है, वो तो आज में हाथ में ही है, तो चेक का नाम चेक, हम लोग के भी रखे हैं, कि चेक अगर मिलता है, और उस दिन जमा नहीं करते हैं, बैंक में, तो चेक का नाम चेक रहता है, हाँ, सर, याद आगिया, चलो, being, check received from ram, sixth, point number six, check received from Mohan, 5000, and deposited into the bank, on the same day, बोल रहा है, Mohan से चेक मिला 5000 का, और उसी दिन बैंक में जमा कर दिये, तो चेक जिस दिन मिलता है, और अगर हम उसी दिन बैंक में जमा कर देते हैं, तो चेक का नाम क्या, सर, बैंक, आप लिखवाएं हैं इस बाग को, हम बोले हाँ, check received and deposited into bank same day, चेक का नाम क्या, बैंक, हम बोले हाँ, आओ लिखो फिर, तो सर, पैसा आएगा, तो बैंक, एकाउंट डेबिट, पैसा बैंक में आ गया होगा, कितना रुपया, पाँच हजार, क्रेट दगीवर, कौन दिया, हम बोले मोहन, कितना, पाँच हजार, being checked received and deposited into bank, being checked, received, from, मोहन, and, deposited into bank, on the same day, क्योंकि हम same day ही जमा कर दिये हैं, इसलिए चेक का नाम क्या हो गया, बैंक, चलो, आगे बढ़ो, और एक एक एक्जामपल लेंगे हम लोग बेटे, ताकि क्लियर हो जाए बात, चली, आओ, और एक एक्जामपल, स्टार्टेड बिजनस विस चेक एक लाग, बिजनस स्टार्ट किये, सर मालिक दिया पैसा, हम बोले हाँ, चेक से दिया, क्या कोश्चन बताया है, चेक बैंक में जमा किये हैं की नहीं, हम बोले नहीं सर, तो हम लोग क्या सीखे थे, अगर कोश्चन नहीं बतायेगा, तो पूरा कोश्चन पढ़ना पढ़ जाएगा, आओ बढ़ें, चेक कब मिला है, एक अप्रेल 1999 को, इस चेक के बारे में, अगर पूरा कोश्चन में कोई इन्फोर्नेशन नहीं मिला, तो चेक का नाम बैंक, अगर चेक हमको एक तारीक को मिला, फिर हम पूरा कोश्चन पढ़ गया है, बीस तारीक तक, और हमको इस एक तारीक वाले चेक के बारे में कुछ नहीं पता चला, तो चेक का नाम क्या रख देंगे, बैंक, बाठ ठीक सुनिएगा, दो तारीक को, इसके बारे में तो नहीं है, चेक रिसीब्ड फ्रॉम राम इसके बारे में नहीं है, चेक रिसीब्ड फ्रॉम मोहन इसके बारे में नहीं है, चेक रिसीब्ड फ्रॉम स्याम इसके बारे में नहीं है, चेक रिसीब्ड ओन दो चार, तो सर ये दो-चार के बारे हम बात कर रहा है मतलब इस चेक के बारे हम बात नहीं कर रहा है क्योंकि ये चेक कब मिला था एक-चार को फिर बोल रहा है चेक रिसीब फ्रॉम मोहन HD जॉनर सर ये भी नहीं है चेक रिसीब फ्रॉम सियाम ये भी उसके बारे में नहीं बात कर रहा है sold goods 5000 paid by check purchase goods उसको बारे में बाती ही नहीं है purchase machine तो sir पूरा question पढ़े और कहीं पर भी हमको 1499 को जो check मिला था उसके बारे में question कुछ नहीं बोला तो हम लोग क्या लिखे थे कि sir check अगर मिले और question कुछ नहीं बताए तो हम लोग को बाकी का transaction पढ़ना पढ़ता है हम बोले हाँ तो बाकी सारा transaction पढ़ने के बात अगर उस check के बारे में कुछ भी मालूब ना चले तो वो check का नाम क्या रखेंगे bank तो entry क्या होगा sir जो आएगा वो debit हम बोले बिल्कुल डेट लिखो एक चार निन्या नवे क्या आया हम बोले check और check का नाम क्या bank हम बोले हाँ sir अब समझ में आ गिया है bank क्योंकि इस check का information पूरा transaction में कहीं नहीं है हम बोले हाँ two कौन दिया हम बोले sir capital मालिक दे रहा है तो ओनर का नाम क्या capital credit the giver और जो modern पड़ रहा होंगे increase in assets increase in liability हम बोले हाँ अगर भी इन स्टार्टेट बिजनस विच्चिक second पढ़िए sold goods 10,000 and check received बोल रहा है समान बेचे 10,000 पर check मिला अब जमा हुआ है कि नहीं हुआ है पता नहीं फिर पढ़ना पड़ेगा तो हम बोले sir जो दो तारीक को check मिला है उसका information 6 तारीक को है सुनिए check received 6 तारीक को पढ़ रहें बेटे check received on पहले आप 3 को पढ़े 4 को पढ़े 5 को पढ़े इन सब में 2 तारीक का कोई मतलब नहीं था लेकिन जैसे हम 6 तारीक को पहुँचे तो वाँ लिखा हुआ है check received on 24 1999 deposited into bank 6 तारीक को ये check जमा हुआ है तो इसका मतलब हुआ कि 2 तारीक को जो check मिला था समान बेच करके वो जमा करने bank में कब गए 6 तारीक को तो हम बोलें सर्थ 2 तारीक वाला जो bank check है उसका नाम क्या हम बोले check का नाम check लिखवा के भी रखे हैं कि अगर check हम को मिले और फिर नीचे किसी transaction में उस check को किसी और दिन जमा करने का बात मालूम चले तो जिस दिन check मिलता है उस दिन check का नाम क्या है बेटे check तो हम लोग क्या लिखेंगे सर check in hand account debit हम बोले very good check का नाम check check क्यों लिख रहा है check क्योंकि सर इस दो तारीक वाले check को आप दो तारीक को जमा थोड़ी कियें कब यमा कियें छे तारीक को तो सर जिस दिन मिला होगा उस दिन तो हाथ में check ही रखा रह गया होगा आपके हम बोले हाँ two sales account कितना रुपया 20,000 sorry 10,000 being sold goods and check receipt आईए तीन तारीक को पढ़ते हैं बेटे हम लोग check receipt from राम 20,000 राम से check मिला लेकिन पता ही नहीं फिर क्या तो हम बोलें बेटे पूरा question पढ़ो फिर यहां के बाद से खोजो क्या राम का नाम से कोई बात है या तीन तारीक से उपर कोई बात है हम बोले सर मोहन है, सियाम है फिर छे तारीक हो गया फिर मोहन है, सियाम है नहीं सर तो हम लोग क्या बोले थे कि check मिले और उसके बाद question नहीं बताए जमा हुआ है कि नहीं तो पहले आप पूरा transaction पढ़िएगा उसके बात का तो हमों पढ़े और फिर अगर उस check के बारे में कोई information ना मिले तो check का नाम क्या? bank हम बोले आओ बेटे लिखे तीन तारीक को check का नाम क्या? bank क्यों? क्योंकि सर ये जो check आपको मिला है राम से उसके बारे में पूरा transaction में कोई information नहीं है इसलिए check को हम जमा कर लिए होंगा ऐसा माना जाएगा हम बोले हाँ 20,000 इसलिए check का नाम bank to कौन दिया? हम बोले राम 20,000 debit what comes in credit the giver और जो modern पढ़ रहे होंगे increase in assets decrease in assets being check received from राम अगला चार तारिक check received from मोहन 30,000 मोहन से 30,000 का check मिला सर पता नहीं जमा किया कि हम बोले हाँ तो फिर पड़ो आगे मोहन वाला चेक का नाम ढूल रहे है साथ तारिक को मिल गया बेटे check received from मोहन is dishonored by bank हम बोले है सर जो चार तारिक को मोहन से आपको check मिला है वो साथ तारिक को bank में dishonor कर गिया है dishonor का मतलब bounce कर गिया है उसके काउन पैसा आई नहीं था तो हम बोल रहे हैं कि सर आप लिखवाए हैं कि check अगर मिले और उसके बाद वो किसी और date में डिजॉनर कर जाए तो जिस समय check मिला था check का नाम bank होगा क्या ऐसा लिखवा के रखे हैं हमें हाँ आओ पढ़े पढ़ेए check आपको मिला तो आप क्या किये पहले transition को पढ़ लिए if you find that your check is डिजॉनर on some other date आपको जो check मिला था वो किसी और date में डिजॉनर हो गया the day you receive the check is bank तो आपको जिस दिन check मिला था उस check का नाम क्या रखा जाएगा bank थोड़ा मेहनत तो कर नहीं भगबाब या तो कर नहीं पड़ेगा इसम बात हो क्यों बुले हाँ cherry तो sir जब मिला था तो उसका नाम क्या bank bank account debit कौन दिया sir Mohan very good कितना 30,000 being check received from Mohan पांचवा तारीक check receive from सियाम 40,000 लो फिर चेक मिला लेकिन पता नहीं जमा हुआ है की नहीं तो आगे पढ़ो देखो आठ दस तारीक को जो check पांच तारीक को मिला था उसका information कब है दस तारीक को check receive from सियाम is indoors to Mr. X indoors का मतलब किसी और को दे देना हम बोलने sir पांच तारीक को जो check सियाम से मिला था 10 तारीक को वो check हम Mr. X को दे दिये तो हम बोलने sir आप लिखवाएं थे कि अगर check के बारे में को information नहीं हो तो पहले पूरा transaction पढ़ो हम बोले हाँ उसके बाद अगर वो check के बारे में कही information मिल जाता है कि वो check किसी और आदमी को दे दिये है तो जिस दिन check मिला था उस दिन check का नाम check क्या हम ऐसा लिखवा के रखें है बिलकुल आप पढ़ ले एक बार उसको ताकि आपको याद हो जाए first read all the transaction after you receive the check जब हम वो check मिला उसके बारे में कुछ नहीं बताया question तो हम ट्रांजिन पढ़ेंगे if you find that your you if you find that you endorse the check on some other date endorse का मतलब transfer the check to other person then the day you receive the check is check तो अगर आपको जिस दिन check मिला था उस check का नाम क्या रहेगा बेटे check रहेगा हम फिर से फुरा रहे हम बोले है sir हमको जो check मिला आगे चलके वो check हम किसी और को दे दिये तो जिस दिन वो check हमको मिला उस check का नाम check रहेगा बैंक नहीं होगा हम बोले ठीक तो पांच तारीक को check in hand account debit पांच चार उन्निस सो निन्यानवे क्या लिखेंगे check in hand account debit कौन दिया सरस्याम कितना 40,000 being check receipt from से आम बाठ ठीक अगला पढ़ो बेल्टे छे तारीक check receipt 24,99 deposit into bank बोल रहा है जो check आपको 24 को मिला था उसको bank में जमा कर दी है तो हम बोले है सर 24 को जो मिला था check वो हम किसको दे दिये bank को rule पहला debit what comes in हम bank को check दिये क्या मेरे पास कुछ आया हम बोले नहीं दूसरा debit the receiver जो हम से लेगा उसको debit करेंगे क्या ये check हम से कोई ले रहा है हम बोले हाँ सर बैंक ले रहा है तो हम debit में किसको लिखेंगे bank को कितने का check था दो तारीक वाला सर दस हजार का तू पहला credit करूँ credit what goes out जो जाएगा वो credit क्या गया सर चेक गया जो चेक आपको दो तारीक को मिला था वही गया तो जब दो तारीक को मिला था चेक का नाम क्या था चेक इन हैंड तो जब वह आप bank में डालेंगे तब भी नाम क्या रहेगा चेक इन हैंड being चेक deposited into bank अगला साथ तारीक को चेक receive from Mohan is degenerate by bank इसका मतलब जो चेक आपको Mohan से मिला था वो bank वापस कर दिया तो हम बोलें सर bank आपको दिया और आप उस चेक का क्या कीजिएगा आप Mohan को दिजिए तो चेक का असली owner कौन है Mohan वही तो चेक दिया था उचेक आपको दिया बैंक बोला आप इसे पैसा नहीं है चेक ले जाओ तो हम चेक ले जाकर के अपने पास रख्ये क्या करेंगे हम चेक किसको दे देंगे Mohan को तो चेक हमसे कौन लिया Mohan और हमको चेक कौन दिया bank तो हम बोलें सर हम Mohan को दिये bank हमको दिया इंट्री क्या बनेगा हम बोले सर debit what comes in हम बोले चेक आया हम बोले चेक जरूर आया फिर आप उसको चेक को अपने पास थोड़े रख्येगा आप किसको दे दिये Mohan को तो पहरूल क्या लगेगा debit the receiver जो लेगा वो debit तो कौन लिया Mohan क्योंकि आपका वो चेक ही नहीं है तो आप दे दिये Mohan को चलिए date है साथ तारिक कौन लिया Mohan bank बोला पैसा नहीं है तो bank हम को चेक दिया और हम किसको अपस कर दिये Mohan को हम बोले भाई Mohan तुमारे पास तो पैसा ही नहीं है अपना चेक पकड़ो और हम को कौन दिया bank two bank credit the giver debit the receiver credit the giver being check dishonor being Mohan's check dishonor 10 तारिक 10 तारिक क्या है लिखा है स्याम चेक चेक रिसीब फ्रॉम स्याम इंडोस तू मिश्टर एक्स बोल रहा है जो चेक स्याम से मिला था वो आप एक्स को दे दिये तो हम बोले है सर्फ पहला रूल debit what comes in जो आएगा वो debit हम मिश्टर एक्स को चेक दे दिये क्या कुछ आया हम बोले नहीं debit the receiver जो लेगा वो debit क्या हम से ये चेक कोई ले रहा है हम बोले हम बोले हमिश्टर एक्स चाल्लेस हजार टू पहला credit what goes out जो जाएगा वो credit होगा स्याम वाला चेक हम दे दिये क्या कुछ गया हम बोले हम बोले हम सर स्याम चेक इंडोस टू मिश्टर एक्स क्या तक हो गया बात आगे बढ़िए सर आओ आगे बढ़े दस तारीक के बात का question क्या है आओ पढ़े पंद्रा तारीक को purchase goods 5000 and paid by चेक समान खरीद रहे हैं payment चेक से कर रहे हैं सर आप सिखाएं थे कि जब भी चेक से payment करेंगे चेक का नाम क्या लिखेंगे bank payment करने के समय चेक का नाम बस एक ही गो है वो क्या है bank आओ लिखे पंद्रा अप्रेल उन्निस सो निन्या लवे तो फिप्टींथ अप्रेल नाइटीन नाइटीन का इंट्री सर समान खरीद रहे हैं गोड्स आएगा परचेज अकाउंट डेबिट टू चेक से payment की हैं चेक का नाम क्या bank पांच हजार पांच हजार बेइंग गोड्स परचेज और पेट बाई चेक बेइंग गोड्स परचेज एंड पेट त्रू चेक अगला बीस तारीक बीस एप्रेल 20 एप्रेल नाइंटीन नाइटीन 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 चाड़ी पड़े लिखा है परचेज मशीन पचास हजार पेट बाई चेक मशीन खर दे पचास हजार का पेट चेक से किये एंड इंस्टॉलेशन चार्ज एक हजार पेट इन कैश और फिर इंस्टॉलेशन का खर्चा हुआ उसमें कितना पेट किये हजार रूपय लेकिन कैश में तो हम बोले सर आप लास्ट क्ला सिखाएं थे कि एसेट्स को इस्तमाल करने में जो भी खर्चा होगा वो एसेट्स के दाम में जुड़ जाएगा हम बोले हां तो सर ये जो खर्चा है मशीन का 1,000 रूपयां इंस्टॉल का हम बोले हां बोले हां तो सर सु लम ऐसेट्स का दाम Fifty- one वो जो इंस्टॉलेशन का खर्चा वो अलग सेट्रि नही करेंगे हम बोले हां वो अलग सेट्रि नहीं करेंगे तो हम बोले सर मशीन 51 का हम बोले हाँ तो Рूल versus debit what comes in जो आएगा वो डेविट मशीन अकाउंट डेविट $51,000 तू आप चेक से पेمنड किये हैं 50,000 cash से पेمنड किये हैं एक हजार हम बोले हाँ तो सर जब चेक से पेमेंड करते हैं तो चेक का नाम बैंक हम बोले हां तो सर क्रेडिट में होगा 2 बैंक पैसा जा रहा है और जो इंस्टॉलेशन आप कैश में किये हैं उसके लिए 2 कैश तो बैंक में 50,000 कैश में 1,000 हम बोले हां डेबिट वाट कमस इन क्रेडिट वाट गोज आउट आउ लिखें क्या होगा इंट्री बेटे शर मसीन अकाउंट डेबिट अच्छा मसीन अकाउंट डेबिट 51,000 हाँ सर 51,000 टू चेक से कितना पैमेंट हम बोले 50 और चेक का नाम पैमेंट करने के समय क्या सर बैंक टू इंस्टॉलेशन का खर्चा का पैमेंट तो आप कैस से कियें तो कैस से कितना गया 1000 रुपया हम बोले हाँ बीन मशीन परचेश्ट मशीनरी परचेश्ट बात समझ रहे हैं आप मेरा तो बेटे ये टॉपिक था चेक का चेक पे बहुत लोगों को डाउट है उमीद करते हैं आप बात को समझ रहे हैं चेक के ओपर जो बात लिखे हैं उसको ध्यान से पढ़िए इस एक्जामपल को बनाईए उसके बाद आपका सारा डाउट खतम हो जाएगा चलिए आज हम लोग का क्लास यहां तक था अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो बागो ताकि आगे और वी वीडियो आएंगे क्लास 11 के 12 के और बिकॉम के चलिए तब तक के लिए सबको ठैंक यू घर में रहिए सेफ रहिए बाई झाल झाल